Video we are going to discuss about the first aid and some common lab accident and their remedy. देखो ये एक टॉपिक बहुत ही इजी टॉपिक है, खुद भी पढ़ोगे तो आराम से आपको समझ में आ जाएगा। ये एक थोड़ा लंबा टॉपिक है तो बिना किसी बिना पढ़े भी कैसे एक वीडियो से आपका टॉपिक कवर हो जाएगा, इसीलिए मैं ये वीडियो बनाई हूँ, वरना ये टॉपिक बहुत ही ईजी है, नाइन्टी परसेंट बातें आपको ऑलरेडी पता है। और ये टॉपिक हम लोग लाइन बाय लाइन डिस्कशन नहीं करेंगे क्योंकि मैं पहले से बता चुकी हूँ, सारा आपको पता है। बस हम लोग हेडिंग और हर एक हेडिंग को मैं समराइज करके आपको समझा दूँगी, बस इतना भी काफ़ी है आपके लिए। सो let's start. देखो लेबोरेटरी क्या होता है, लेबोरेटरी आप अपने स्कूल या कॉलेज पे होगा ही, वहीं पे जाते भी होगे अपने प्रैक्टिकल वर्क और एक्सपेरिमेंट करने के लिए। तो लेबोरेटरी पे हम अपना प्रैक्टिकल वर्क और एक्सपेरिमेंट करते हैं जहाँ पे बहुत सारे केमिकल्स होते हैं और उनमें से कुछ ऐसे डेंजरस केमिकल होते हैं जो बहुत ही हार्मफुल होते हैं और उस डेंजरस केमिकल की वजह से कभी-कभार बहुत सीरियस हाजार्ड होने का भी चांस रहता है। देखो यहीं पे लिखा हुआ है लेबोरेटरी एक प्लेस है जहाँ पे केमिकल को स्टोर किया जाता है और उनमें से कुछ कुछ केमिकल बहुत ही हार्मफुल और पॉइजनस होते हैं। So there is a chance that hazards may take place. और जो lab होते हैं वहीं के टीचर और स्टूडेंट दोनों को अवेयर रहना चाहिए कि वो लोग कौन सा केमिकल हैंडल कर रहे हैं। अगर कोई डेंजरस केमिकल हैंडल कर रहे हैं तो उनको पता होना चाहिए कि उस केमिकल को कैसे हैंडल करते हैं और कौन सा प्रिकॉशन लेके उसको हैंडल करना चाहिए। lab के जो टीचर हैं he should be properly trained. Trained मतलब क्या, उनको पता होना चाहिए कि उनके lab पे कौन-कौन सा डेंजरस केमिकल है और उस केमिकल को हैंडल करते टाइम किन कुछ मतलब कौन-कौन सा प्रिकॉशन लेना चाहिए और अगर कोई एक्सीडेंट हो भी गया lab पे तो उसके बाद क्या करना चाहिए, उसका रेमेडी क्या है, वो सारा एक टीचर को पता होना चाहिए। स्पेशली एक lab टीचर को सारा उस मतलब वैसे वाला नॉलेज पूरा पता होना चाहिए। टीचर के साथ साथ स्टूडेंट को भी अवेयर रहना चाहिए कि वो कौन सा केमिकल यूज़ कर रहा है। अगर कोई डेंजरस केमिकल यूज़ कर रहा है तो टीचर जो जो प्रिकॉशन लेने के लिए बोले हैं वो सारा प्रिकॉशन लेके ही उस केमिकल को हैंडल करे। ओके, देखो यहीं पे लिखा हुआ है a copy of the rule and regulation precaution to be taken and safety measure to be followed in the case of accident should be provided to the student. एक स्टूडेंट को मतलब कौन-कौन से डेंजरस केमिकल हैं, उसका प्रिकॉशन क्या है, उसको कैसे हैंडल करेंगे, अगर कुछ एक्सीडेंट हो भी गया तो उसका रेमेडी क्या है, वो सारा आप अपने lab पे एक चार्ट बना के उसको आप हैंग कर सकते हो। जैसे किसी का मतलब आप lab पे नहीं हो और किसी का कुछ हो गया, कुछ एक्सीडेंट हो गया, हाथ जल गया, पाँव जल गया, तो बच्चे आप जो lab पे जो चार्ट लगाए होगे वो lab वो चार्ट से ही वो लोग पढ़ के मतलब वो रेमेडी मतलब निकाल के वो लोग ठीक कर सकते हैं।
जैसे आप यहाँ अपने lab पे एक चार्ट पे लगा दिए हो कि बर्न, मतलब अगर सपोज किसी का हाथ ऐसा कुछ जल गया और साइड पे आप लिख दिए हो कि wash it with cold water, ऐसे उसका रेमेडी लिख लिए हो और आप क्लास पे नहीं हो, तो बच्चे वो पढ़ के भी वो मतलब किसी का हाथ जल गया तो उसको ठंडा पानी से धो के उसका रेमेडी कर पाएंगे। ओके, हर एक lab पे सारा प्रिकॉशन रेगुलेशन एक चार्ट पेपर पे लिख के वो हैंग करना ही चाहिए। ओके, देन है apart from the teacher has to take care of the point that are potential sources of accident. एक एक्सीडेंट एक lab पे कैसे ना हो वो टीचर को ध्यान पे रखना चाहिए कि मुझे कौन-कौन सा स्टेप लेना चाहिए ताकि मेरे lab पे कभी भी एक्सीडेंट कोई ना हो। पहले टीचर को क्या ध्यान पे रखना चाहिए कि जो भी उनका lab है वो प्रॉपरली वेल वेंटिलेटेड हो, वहीं कि जितने भी डोर और विंडो हैं वो थोड़े बड़े-बड़े होने चाहिए। ऐसा ना हो कि आपका lab थोड़ा बंद वाला रूम हो, ऐसा बंद वाला रूम एक लेबॉरेटरी नहीं बनाना चाहिए। सेकंड पॉइंट है आपका वाटर टैप। वाटर टैप मतलब जहाँ भी आपका lab है सारे lab पे वाटर टैप होते हैं, तो वाटर टैप से क्या लीकेज हो रहा है ये भी आपको चेक करना है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि वाटर टैप से पानी ड्रॉप बाय ड्रॉप गिरता रहता है और आपका फ्लोर पूरा वाटरी हो जाता है, तो वाटरी फ्लोर से बहुत बच्चे स्लिप भी हो जाते हैं, तो इसी बात का आपको ध्यान पे रखना चाहिए। और एक बात है, अगर आपके वाटर टैप से अगर लीकेज हो रहा है और पानी अगर बह रहा है तो lab पे क्या होता है, बहुत सारे सामान वुड के होते हैं, तो वुड और पानी जब कांटेक्ट पे आते हैं तो वुड का सामान ख़राब हो जाता है। तो आपका वुड का सामान कैसे ख़राब भी ना हो उसी के लिए भी आपको वाटर टैप का लीकेज जो है उसको प्रॉपरली चेक करना चाहिए। कोई अगर वाटर टैप से अगर लीकेज हो रहा है तो तुरंत उसको रिप्लेस कर दो। थर्ड पॉइंट है कबर्ड एंड सेल्फ। कबर्ड और सेल्फ पे हम अपने इम्पोर्टेंट केमिकल को स्टोर करते हैं और जो डेंजरस केमिकल है उनको आप लॉक वाले कबर्ड पे रखो ताकि बच्चे उसको एक्सेस ना कर पाएँ। देन है देखो, और एक है इलेक्ट्रिकल शॉक एंड वायरिंग। अगर कोई ओपन सर्किट है, अ, मतलब जैसे कोई स्विच बोर्ड अगर ख़राब हो गया है, वहीं से वायर ऐसे बाहर निकले हैं, तो तुरंत वैसे वाले स्विच बोर्ड को आप रिप्लेस कर दो। देन है अपैरेटस एंड इक्विपमेंट। अपैरेटस मतलब जो आपकी सामग्री, जैसे बीकर हो गया, ग्लास रॉड हो गया, जो आपके lab के जो सामग्रियाँ होते हैं उसे कहते हैं अपैरेटस। तो आपको ये चेक करना चाहिए कि आपके जो अपैरेटस हैं वो प्रॉपरली कंडीशन पे है या नहीं। जैसे ऐसा ना हो कि आपके lab के बीकर, ग्लास रॉड वो टूटे फूटे हो, वहीं से भी छोटे-छोटे एक्सीडेंट होने का चांस रहता है। तो वैसे वाले अगर कोई भी चीज़ है तो उसको आप तुरंत ही रिप्लेस कर दो।
थर्ड है बेंच, स्टूल्स एंड फ्लोर। आपके जो बेंचेस स्टूल हैं वो प्रॉपरली वेल कंडीशन पे होने चाहिए। ऐसा ना हो कि बेंचेस से कोई कील निकला हो, वहीं से भी किसी का कुछ कट हो सकता है। तो आपके बेंच, स्टूल और फ्लोर प्रॉपर वेल कंडीशन पे होने ही चाहिए। Then है सेफ्टी इक्विपमेंट। सेफ्टी इक्विपमेंट मतलब क्या क्या सेफ्टी इक्विपमेंट एक lab पे होना ही चाहिए। जैसे है fire blanket, dustbin, rubber glove and asbestos. Fire blanket मतलब ये कंबल टाइप का होता है। अगर किसी का मतलब मतलब कोई बर्न का कोई एक्सीडेंट हो गया तो तुरंत आप उसके ऊपर लपेट दोगे तो इजीली फायर कैच नहीं कर पाता है। Then है फायर एक्सटिंग्विशर। फायर एक्सटिंग्विशर हर एक lab पे होना ही चाहिए और उसको कैसे एक्सेस करते हैं वो एक टीचर और स्टूडेंट को पता होना चाहिए। Then है अ, देखो यहीं पे लिखा है first aid kit for science laboratory. हर एक lab पे एक first aid किट होना ही चाहिए। First aid किट आप देखे होंगे एक बॉक्स टाइप का होता है, वहीं पे डेटॉल या सेवलॉन होता है, सीजर होता है, कुछ इंपॉर्टेंट केमिकल्स होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन होते हैं जो हमारे कॉमन lab एक्सीडेंट होते हैं वहीं के मेडिसिन होते हैं। तो जो इमीडिएट केयर हम लोग एक पेशेंट को देते हैं वो सारा सामान एक first aid बॉक्स पे होता ही होता है। तो हर एक lab पे एक first aid किट होना ही चाहिए ताकि किसी को अगर कुछ हो गया तो हम लोग उसको इमीडिएट केयर दे सके, क्योंकि तुरंत तो, तो हम लोग हॉस्पिटल नहीं ले जा सकते ना। तो इमीडिएट केयर देने के लिए हर एक lab पे first aid किट होना ही चाहिए। Then है the four condition which are considered as medical emergency. मतलब ये चार ऐसे कंडीशन हैं, अगर वैसे वाले कंडीशन किसी को कुछ हुआ है तो तुरंत आप उसे हॉस्पिटल ले जाओ। जैसे सीवियर ब्लीडिंग, कोई सांस नहीं ले पा रहा है, difficulty in breathing, eye injury and shock, electrical shock. सारे लेबोरेटरी के पास एक first aid किट होना ही चाहिए और जो भी first aid किट के कंटेंट है वो सारे बीच बीच पे इंस्पेक्ट होना चाहिए। जैसे first aid किट का डेटॉल है उसको आप चेक करो कि उस वो कहीं एक्सपायर तो नहीं हो गया है। तो रेगुलरली first aid किट के कंटेंट को रेगुलरली इंस्पेक्ट करो और एक्सपायरी डेट उसको चेक करो और अगर कोई मतलब गड़बड़ी हुआ तो उसको रिप्लेस कर दो। Then the bottle should be labelled. देखो first aid किट हमेशा एक lab के ऐसी जगह पर होना चाहिए जैसे बच्चे उसको यूज कर सके। ऐसा ना हो कि आप अपने first aid किट को कोई लॉक वाले कबर्ड पे रख दिए हो और कुछ हो गया है किसी को तो बच्चे उसको यूज ही ना कर पाए। तो वैसे तो उसी के लिए हर एक मतलब हर बार first aid किट को ऐसी जगह पे रखो जहाँ पे बच्चे उसको ईजीली एक्सेस कर सकें। और जितने भी आपके first aid किट के बोतल हैं वो प्रॉपरली लेवल्ड होने चाहिए और उसको कैसे यूज करेंगे वो भी आप उसके ऊपर एक पेपर पे लिख के उसको चिपका दो। Okay, then the following items are recommended for general science laboratory. एक first aid किट पे क्या क्या रहना चाहिए, देखो First aid किट पे जनरल आइटम क्या क्या रहना चाहिए, जैसे cotton, scissor, thermometer, brush, edge dropper, ये सारे चीज़ रहना ही चाहिए। क्या क्या केमिकल रहना चाहिए, Dettol, gentian violet, acetic acid, ammonium hydroxide. क्या क्या मेडिसिन रहना चाहिए, एस्पायरिन, बुनोल, ओरल रिहाइड्रेशन सक्शन, ये सारा चीज़ एक first aid किट पे होना ही चाहिए। देखो एग्जाम पे ऐसे आप वैसे बॉक्स बना लेना और जनरल आइटम पे छः सात लिख लेना, केमिकल पे छः सात, जितना याद होगा एक बॉक्स बना के ये general chemical, sorry general item, chemical और मेडिसिन ये वाला लिखना। ओके, देखो नेक्स्ट हमारा है all the staff must have the basic knowledge of the first aid. जो मतलब जो first aid है उसका नॉलेज सारे टीचर को होना चाहिए, स्पेशली एक lab के टीचर को पूरा पता होना चाहिए कि first aid के जो केमिकल है वो कहाँ कहाँ पे यूज होते हैं। जैसे उनको पता होना चाहिए कि ऊँट का मेडिसिन कौन सा है, बर्न का मेडिसिन कौन सा है। Training may be given to student, student को भी आप मतलब बोल दो, जैसे आप कभी नहीं हो क्लास में और कुछ हो गया है तो बच्चे भी उसको मतलब कुछ कर सके, हल निकाल सके। A list of the common accident and their remedy approved by a doctor should be hung on one side of the first aid cupboard. First aid kit का जो कबर्ड होगा वहीं पे आप कॉमन जो एक्सीडेंट होते हैं वो वाला और उसके साइड पे रेमेडी लिख के वहीं पे चिपका दो, so that student can apply even in the absence of a teacher. अगर आप नहीं भी हो तो स्टूडेंट उसको अप्लाई कर सके। ओके, जैसे एक चार्ट पे कॉमन lab जो एक्सीडेंट होता है हमारा, बर्न, कट, वूंड लिख के साइड पे आप जो जो रेमेडी है, मतलब बर्न का जो मेडिसिन होगा, एक कट हो गया तो क्या करोगे, टिंचर आयोडीन दोगे, तो वो सारा आप लिख लो। जैसे आप नहीं भी हो तो बच्चे उसको अप्लाई कर सके। देन देखो हमारा है कॉमन lab एक्सीडेंट। क्या क्या कॉमन lab एक्सीडेंट होते हैं उसी के बारे पे हम लोग डिस्कशन करेंगे और उसके रेमेडी के बारे पे भी डिस्कशन करेंगे। फर्स्ट है हमारा बर्न। देन देखो बर्न में क्या क्या होता है। देखो तीन टाइप के बर्न होते हैं। जैसे कोई एसिड आपके हाथ या पाँव पे गिर के अगर आपका मतलब बर्न हो गया है तो आप क्या करोगे, पहले सादा पानी से उसको धो लोगे, मतलब उस जगह को धो लोगे, फिर सोडियम बाइकार्बोनेट सॉल्यूशन से उसको वॉश करोगे। देखो ये कॉन्सेप्ट जानो कि एसिड और बेसिस दोनों अपने आप को न्यूट्रलाइज करते हैं। जैसे अगर आपके हाथ या पाँव पे एसिड अगर गिर के अगर आपका बर्न हुआ है तो आप बेसिस से ट्रीट करोगे, क्योंकि दोनों ही अपने आप को न्यूट्रलाइज करते हैं। और अगर कोई बेस अगर आपके हाथ या पाँव पे मतलब गिर के जल मतलब जल गए हो या बर्न हो गया है तो आप एसिड से ट्रीट करोगे। ओके, देखो यहीं पे एसिड से अगर बर्न हुआ होगा तो आप एक बेस से ट्रीट करोगे। बेस मतलब क्या है, सोडियम बाइकार्बोनेट सॉल्यूशन। अगर अल्कली से, अल्कली मतलब बेस से अगर बर्न हो गया है तो आप वन परसेंट एसिटिक एसिड से वॉश करोगे। अगर कोई फॉस्फोरिक सब्सटेंसेस से अगर बर्न हुआ है तो आप डाइल्यूट सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन से ट्रीट करोगे। देखो कोई भी सॉल्यूशन डालने से पहले आप पहले नॉर्मल वाटर से उस जगह को धो लोगे, फिर उसका जो मेडिसिन है आप उससे ट्रीट करोगे। देन है आई इंजरी, जैसे सॉलिड इन द आई, कुछ अगर मतलब सॉलिड सब्सटेंसेस अगर आँख पे चला गया है तो पानी का छींटे दो और बच्चों को बोलो कि रब ना करें आँख को, और पानी की छींटे देने से भी वो सॉलिड सब्सटेंसेस निकल आता है, या ज़ोर से फूंक मारने से भी आँख को वो सॉलिड सब्सटेंसेस निकल आता है। देन है एसिड इन द आई, अगर कोई एसिड अगर आँख पे चला गया है तो पहले नॉर्मल वाटर से आँख मतलब आँख को वॉश कर लो, फिर लाइम वाटर, लाइम वाटर क्या है, बेस है, बेस से उसको वॉश करो। अगर कोई अल्कली अगर आँख पे चला गया, अल्कली मतलब बेस, तो क्या करोगे, one percent solution of boric acid से आप उसको वॉश करोगे। देन देखो पॉइजन, पॉइजन अगर कोई पॉइजन समझ के ऐसे बोतल पे होता है ना, मतलब बच्चे सादा पानी या और कुछ समझ के पी लेते हैं, वैसे अगर कंडीशन अगर कुछ हो गया तो आप क्या करोगे। जैसे कोई बच्चा कोई करोसिव पॉइजन अगर पी लिया है, देखो करोसिव का मतलब है, मतलब वो अगर आपके स्किन के कांटेक्ट पे आ गया तो आपका टिश्यू डैमेज हो जाएगा, तो ये थोड़ा सीरियस होता है। जैसे आपका अगर करोसिव पॉइजन अगर एसिडिक नेचर का अगर निकला तो पहले तो क्या करोगे, उसको बहुत पानी पिला दोगे, दो तीन ग्लास उसको पानी पिला दोगे। फिर क्या करोगे, एसिड है तो मतलब बेस से उसको ट्रीट करोगे। बेस क्या है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। अगर कोई करोसिव पॉइजन अगर बेसिक का अगर है तो उसको भी पहले drink much water, then one percent acetic acid और लेमन जूस उसको पिलाओगे। देन है नॉन करोसिव। देखो नॉन करोसिव उतना डेंजरस तो नहीं है, पर अगर वो आपके स्किन के कांटेक्ट में अगर ज़्यादा टाइम रहा तो वो भी सीरियस कंडीशन बन सकता है। जैसे आप कोई नॉन कोरोसिव सब्सटेंसेस और पी लिए हो तो उसको बोलो कि वॉमिट करे, क्योंकि वॉमिट करने से वो सारा निकल आता है। तो वॉमिट आप कैसे इंड्यूस करोगे, one percent sorry water plus baking soda, पानी में थोड़ा बेकिंग सोडा मिला के।
पानी, सॉरी, हाँ देखो non corrosive poison. Non corrosive poison मतलब जो आपकी स्किन पे अगर कांटेक्ट पे आ भी गया तो उतना जल्दी डैमेज नहीं करेगा जितना करोसिव एलिमेंट डैमेज करता है। तो पहले क्या करोगे, वॉमिट इंड्यूस करने के लिए बेकिंग सोडा और पानी मिला के उसको पिलाओगे, तो वहीं पे क्या होगा, उसका मतलब उसको वॉमिट लगेगा और जैसे ही वो उल्टी कर देगा उसका स्टोमा का जितना भी कंटेंट होगा वो सारा निकल आएगा। और ये सारा एक ही मतलब बार पे उसको पी लो। और एक एंशियंट टेक्निक है जो हर बार काम पे आता है, common salt plus mustard oil plus water, ये तीनों को जब हम लोग मिला के एक बार पे हम लोग पी लेते हैं तो पंद्रह या दस मिनट के बाद उल्टी हो जाता है और बहुत ही अच्छा फील भी होता है। Then है यूनिवर्सल एंटीडोट। अगर आपको नहीं पता कि वो जो पॉइजन वो पिया है वो करोसिव है या नॉन करोसिव है, तो एक यूनिवर्सल एंटीडोट है activated charcoal, magnesium oxide plus tannic acid. जब हम लोग इसको two is to one is to one के रेशियो पे मिला के उसको पिला देते हैं, वहीं पे भी उसको वॉमिट, ये भी एक वॉमिट इंड्यूस करता है। ओके, देखो पॉइजन तो आपका हो गया। पॉइजन पे हम लोग करोसिव एलिमेंट पढ़े, नॉन करोसिव पढ़े और इनहेलिंग पॉइजनस केसेस के बारे में पढ़ेंगे। इनहेलिंग पॉइजनस केसेस मतलब अगर बच्चे कभी कभार मतलब सूंघते रहते हैं कि ये कैसा सैंड, ये किसका स्मेल कैसा है, उसका स्मेल कैसा है, तो वैसे वाले बच्चे अगर हैं तो उनको थोड़ा मना करो कि वैसे सारी चीज़ को स्मेल ना करे। अगर कोई बच्चा कोई पॉइजनस चीज़ को इनहेल कर लिया है तो उसको पहले बोलो कि फ्रेश एयर जाके उसको इनहेल करे और उसका जो क्लॉथ है उसका थोड़ा मतलब लूज कर दो। और अगर वो कॉन्शियस है, मतलब उसका हाथ पाँव अगर हिल रहा है तो उसको टी या कॉफ़ी उसको पिलाओ। और जैसे if gases are corrosive like bromine, ammonia and chlorine, then inhale fume of dilute ammonium hydroxide. Okay, then rinse the mouth and throat with sodium bicarbonate solution. ये आपको याद रखना होगा। Then है कट। कट मतलब ब्लेड ब्लेड कहीं से अगर किसी का कट हो गया है तो पहले आप कॉटन पैड पे टिंचर आयोडीन लेके उस कट के जगह पे रख लो, फिर उसके ऊपर कोई कट का मेडिसिन उसको दे के आप उसके ऊपर कॉटन बैंडेज का क्लॉथ लपेट के उसको एक नॉर्मल जो ड्रेसिंग होता है वो भी आप कर सकते हो। पर कभी कभार क्या होता है, हैवी ब्लीडिंग होता है, जैसे आपका कोई आर्टरी अगर इंजूर हो गया है, कोई वेन अगर इंजूर होता है तो वहीं पे सीवियर ब्लीडिंग होता है। तो सीवियर अगर हो रहा है तो तुरंत आप उसको हॉस्पिटल ले जाओ। फिर भी अगर आप तुरंत हॉस्पिटल नहीं ले जा सकते, जैसे कोई आर्टरी से अगर कोई इंजूर हुआ है, आर्टरी अगर इंजूर हुआ है, तब आप क्या करोगे, देखो डायरेक्ट प्रेस, जहाँ पे मतलब वो कट हो गया है उसके ऊपर थोड़ा दबा दो, मतलब कॉटन पैड भी लगा के उसके ऊपर थोड़ा दबा सकते हो, ऐसे भी अपना हाथ उसके ऊपर थोड़ा दबा दो, क्योंकि जैसे ही हम लोग प्रेशर अप्लाई करते हैं ब्लड का फ्लो धीरे धीरे कम हो जाता है। Okay, directly press first point है हमारा। सेकंड है एलिवेट। अगर आप वो इंजर्ड पार्ट को जैसे ब्लीड पार्ट को जैसे थोड़ा एलिवेट भी कर लिए तो आपका जो ब्लड फ्लो होता है वो धीरे धीरे स्लो होता है। Then pressure on the supplying artery, put pressure on the supplying artery which may help in reducing the loss of blood. जब भी हम लोग प्रेशर अप्लाई करते हैं तब भी हमारा ब्लड का जो फ्लो होता है वो धीरे धीरे कम हो जाता है और जो ब्लड जो लॉस हो रहा है वो भी रिड्यूस हो जाता है। देन है क्लीनिंग ऑफ वुंड। ये सबको पता होंगे, अगर कोई घाव वाव हो गया तो पहले हम लोग क्या करते हैं, डेटॉल से उस जगह को वॉश कर लेते हैं और जो हमारा नॉर्मल जो मेडिसिन होता है, नॉर्मल जो ऊँट का मेडिसिन होता है उसके ऊपर हम लोग लगा के बैंडेज क्लॉथ लगा के नॉर्मल हम अपना ड्रेसिंग करते हैं। और अगर कोई जैसे सॉलिड सब्सटेंसेस अगर कोई चला गया हो, जैसे कांच का टुकड़ा ऐसे चला गया है, तो पहले उस ग्लास के फ्रैगमेंट को ट्वीजर से निकाल दो, फिर वहीं पे एंटीसेप्टिक लोशन वहीं पे लगा के फिर अप्लाई अ स्टेरिलाइज ड्रेसिंग। और अगर कोई ज़्यादा अगर कुछ हुआ है तो उसको आप हॉस्पिटल ले जाओ। देन है इलेक्ट्रिक शॉक। अगर इलेक्ट्रिक शॉक अगर किसी बच्चे को लग गया है तो पहले तो आप मेन स्विच को ऑफ कर लो, immediately switch off the main, और use any wooden piece और wooden stick, newspaper, rubber to pull the person away from the shock. जैसे आप मेन स्विच ऑफ कर लिए तो वो तो वहीं पे ही लगा होगा, जैसे ये आपका स्विच बोर्ड है और ये बच्चा है, उसके हाथ पे वो करंट लग रहा है, तो मेन स्विच आप बंद करने के बाद तुरंत उसको मत छुओ, एक लकड़ी या जैसे न्यूज़पेपर के सहारे उसको आप पुल करो, pull the person away from the shock but never touch the person, call the doctor immediately. और जो भी बच्चा कोई इलेक्ट्रिक से रिलेटेड कोई काम कर रहा है तो उसको बोलो स्लीपर पहन के वो वाला काम करे। देन है हमारा फायर। ऐसा नहीं तो होना चाहिए, पर अगर भी मतलब फायर हो गया है तो जो बच्चा को मतलब फायर मतलब उसको फायर हो गया है, सॉरी मतलब वो जल गया है, तो पहले जो हमारा जो ब्लैंकेट होता है, फायर ब्लैंकेट होता है, उसके ऊपर थोड़ा लपेट दो, क्योंकि फायर ब्लैंकेट जब भी हम लोग लपेट देते हैं इजीली फायर कैच नहीं कर पाता है। Then if a room catches wire, sorry ये वाला फायर होगा, fire door and window should be close and put sufficient amount of water. ये सभी को पता है, हम लोग पानी देते हैं। Then if inflammable substances get ignited, अगर कोई इन्फ्लामेबल सब्सटेंसेस अगर इग्नाइट हो गया है इन ए बीकर और flask, जैसे यहीं पे कोई बीकर है और यहीं से कोई इन्फ्लामेबल सब्सटेंसेस इग्नाइट हुआ है तो इसके ऊपर एक एस्बेस्टस का सीट दे दो over the mouth of the vessel. देखो ओवर the क्या हो रहा है, over the mouth of the vessel. Then small fire due to oil, sodium phosphorus, then it can be put off by the large quantity of dry sand. In case of fire due to gas or electricity, cut off the main connection. अगर कोई इलेक्ट्रिसिटी रिले से अगर फायर हो गया है तो पहले तो स्विच ऑफ कर दो मेन स्विच। देन है जनरल सेफ्टी रूल, जो जनरल क्या क्या हम लोग सेफ्टी रूल हम लोग फॉलो करना चाहिए एक lab पे। देखो यहीं पे मैं आपको मेन मेन वर्ड अंडरलाइन कर दी हूँ, अगर इतना भी अगर याद कर लिए तो पूरा सेंटेंस आप आराम से बना पाओगे। जैसे विथ केयर, जो भी आपके जो इक्विपमेंट है उसको आप थोड़ा मतलब प्रॉपरली हैंडल करो, मतलब विथ केयर आप उसको हैंडल करो। Then perform only this experiment assign by the teacher, जो भी टीचर बोले हैं बस उसी एक्सपेरिमेंट को, मतलब उसी ही एक्सपेरिमेंट को करो, ज़्यादा अपने मन से मतलब वो केमिकल के साथ तो वो छेड़खानी मत करो। Work in the laboratory under the supervision of the teacher, एक टीचर की सुपरविजन के अंडर ही आप अपना lab के काम करो। जैसे आपके टीचर मना कर रहे हैं कि उस केमिकल को मत यूज़ करो तो मत यूज़ करो। देन है टेक ऑल द प्रिकॉशन, सारा प्रिकॉशन लेके ही एक एक्सपेरिमेंट को करो। एंड देन अगर कुछ हो भी गया है तो तुरंत टीचर को रिपोर्ट करो। नेवर पॉर बैक रिएजेंट्स और chemical back into the bottle. जैसे एक हम लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं और कोई बोतल से सपोज मान लो यहीं पे एच सी एल है, तो हम लोग जब भी अपना प्रैक्टिकल वर्क करते हैं तो एक बीकर से थोड़ा ले आके अपना काम करते हैं, पर अगर आपका थोड़ा बच गया तो नेवर पुट बैक, वो अपने एच सी एल के डब्बे पे मतलब बैक मत करो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मतलब वहीं पे बहुत सारे रिएक्शन होके भी मतलब कुछ हाजिर होने का चांस रहता है, इसलिए वो वाला काम भी मत करना। देन है अगर केमिकल अगर आपके हाथ पे अगर गिर गया है या लेग या फेस पे अगर गिर गया है तो पहले तुरंत कोल्ड वाटर पे उसको वॉश कर दो। Do not put hot water, अगर कोई हॉट सब्सटेंसेस है तो उसके ऊपर मतलब इमीडिएटली कोल्ड वाटर मत दो, या कोई सब्सटेंसेस बहुत ही कोल्ड है तो उसके ऊपर कोई हॉट वाटर तुरंत मत देना, क्योंकि वहीं से हीट कोल्ड का शॉक होके वो तुरंत ही फट जाता है। Then do not try to mix different chemical for fun sake, अपने फ़न के लिए केमिकल को मतलब ऐसे मत करो कि अगर ये केमिकल को यहाँ पे मिला देंगे तो क्या होगा, ऐसे ही मन मन पे अपने फ़न के लिए केमिकल को मिक्स मत करो। Be aware of all the first aid kit to be taken in the case of accident.
देन है do not walk near the open socket और लूज वायर, या कोई हॉट इक्विपमेंट है तो उसको मत छुओ। Always wear glove while walking in the laboratory, और कोई भी केमिकल है तो उसको इनहेल मत करो, तो कोई भी केमिकल को टेस्ट मत करो। अगर in case of fire in any area switch off the main, कोई भी अगर इलेक्ट्रिसिटी से अगर कोई फायर हो गया है तो पहले मेन स्विच को ऑफ कर दो। देन है हमारा इन केस ऑफ, देखो 19 तो ख़त्म हो गया, हाँ शायद इतना ही था। सो आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा, बहुत ही ईजी टॉपिक था। So thank you.